Hey guys, welcome to my YouTube channel PKR Education. तो जल्दी से जल्दी मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें। Hey guys, welcome to my YouTube channel.
PKR Education में आपका स्वागत है। और आज हम आपके लिए ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन लेके आए हुए हैं, वो भी ज्वाइनिंग टाइम से संबंधित। कहीं अगर आपका ट्रांसफ़र होता है, टेम्प्रोरी ट्रांसफ़र, तो उसी के बारे में बताने वाले हैं कि टेम्प्रोरी जब ट्रांसफ़र होता है तो आपको क्या क्या अलाउंसेस मिलेगा, क्या क्या नहीं मिलेगा। ठीक है, तो आज का पहला क्वेश्चन है, क्या ज्वाइनिंग टाइम को एलएपी में कन्वर्ट किया जा सकता है? पहला ऑप्शन है हाँ किया जा सकता है, दूसरा ऑप्शन नहीं किया जा सकता है, तीसरा ज्वाइनिंग टाइम का आधा एलएपी में कन्वर्ट होगा, चौथा कुछ कहा नहीं जा सकता। तो जो ज्वाइनिंग टाइम होता है वो एलएपी, अगर ज्वाइनिंग टाइम मतलब कि जिसको कि दूसरी भाषा में पीएल भी बोला जाता है, प्रिपरेशन लीव, जहाँ से आपका ट्रांसफ़र हुआ है वहाँ से जिस नए स्टेशन पे हुआ वहाँ जाके आपको रूम शिफ्ट करना है, सारा सामान ले जाना है, तो उसके लिए जो टाइम दिया जाता है उसी को बोला जाता है ज्वाइनिंग टाइम। ठीक है, और ज्वाइनिंग टाइम को अगर आप ज्वाइनिंग टाइम नहीं लेना चाहते हैं या किसी कारणवश से आपको नहीं मिलता है तो आप ज्वाइनिंग टाइम को एलआईपी में कन्वर्ट करा सकते हैं। ठीक है, तो पहला क्वेश्चन क्या था, क्या ज्वाइनिंग टाइम को आप एलआईपी में कन्वर्ट कर सकते हैं? तो हाँ कर सकते हैं। ठीक है, अगला क्वेश्चन है आपका, temporary posting में सीटीजी कितना मिलता है? क्वेश्चन क्या है, temporary posting में सीटीजी कितना मिलता है? पहला है बेसिक का वन थर्ड, दूसरा है बेसिक का आधा, तीसरा है बेसिक वेतन के बराबर, चौथा है नहीं दिया जाता है। ठीक है, तो जब आपका temporary posting होता है उसमें आपको सीटीजी नहीं दिया जाता है। ठीक है, temporary posting में सीटीजी आपको दिया जाता है? नहीं दिया जाता है temporary posting में सीटीजी। ठीक है, चलते हैं आगे क्वेश्चन देखते हैं क्या है। अगला क्वेश्चन है आपका, टेम्पररी ट्रांसफ़र कितने दिनों का होता है? अगला क्वेश्चन क्या है, टेम्पररी ट्रांसफ़र कितने दिनों का होता है? पहला ऑप्शन 360 दिन का, दूसरा 180 दिन का, तीसरा 120 दिन का, चौथा कोई लिमिट नहीं। ठीक, तो temporary ट्रांसफ़र जो होता है उसका लिमिट होता है। ठीक है, और वो लिमिट कितना है, 180 दिन का। ठीक है, temporary ट्रांसफ़र कितने दिन का होता है, 180 दिन का होता है, यानी 6 महीने का। ठीक है, temporary posting के बाद 6 महीने के अंदर उसको अपने होम स्टेशन पे भेजना होता है। भले आजकल थोड़ा नियम लचर हो गया है जिसके कारण नहीं भी भेजता है, रख लिया जाता है, अलग वाली बात है, लेकिन है कि छः महीने के अंदर उसको होम स्टेशन पे भेजना है। तो टेम्परेरी ट्रांसफ़र कितने दिन का होता है? 180 दिन का होता है। चलते हैं आगे। अगला क्वेश्चन है, temporary posting में ट्रांसपोर्टेशन अलाउंस कितना दिया जाता है? पहला ऑप्शन पाँच सौ रुपया प्रतिदिन, दूसरा तो क्वेश्चन क्या है, temporary posting में ट्रांसपोर्ट ट्रांसपोर्टेशन अलाउंस कितना दिया जाता है? पहला ऑप्शन प्रतिदिन पाँच सौ रुपया, दूसरा आठ सौ रुपया प्रतिदिन, तीसरा बारह सौ रुपया प्रतिदिन, चौथा नहीं दिया जाता है। तो जब temporary posting होता है उसमें ट्रांसपोर्टेशन अलाउंस नहीं दिया जाता है, ठीक है। Temporary posting के दौरान ट्रांसपोर्टेशन अलाउंस नहीं दिया जाता है, ठीक है। Temporary posting के दौरान क्या दिया जाता है? अगर ट्रांसपोर्टेशन अलाउंस नहीं दिया जाता तो क्या दिया जाता है? ट्रेवलिंग अलाउंस दिया जाता है, जिसको टीए बोला जाता है, ठीक है। तो temporary posting के दौरान ट्रांसपोर्टेशन अलाउंस नहीं दिया जाता है, क्या दिया जाता है? टीए दिया जाता है, ट्रेवलिंग अलाउंस। चलते हैं आगे। अगला क्वेश्चन है कि टेम्परेरी ट्रांसफ़र होने पर क्या नहीं दिया जाता है, ठीक। पहला ऑप्शन ट्रांसपोर्टेशन अलाउंस, दूसरा ज्वाइनिंग टाइम, तीसरा ट्रेवलिंग अलाउंस, चौथा सीटीजी, ठीक है। तो अभी जस्ट पहले आपको बता चुके हैं कि टेम्परेरी ट्रांसफ़र होने पर आपको ट्रांसपोर्टेशन अलाउंस नहीं दिया जाता है। उससे पहले बताया कि temporary posting में ज्वाइनिंग टाइम नहीं दिया जाता है। उससे पहले बताया कि temporary posting पर आपको सीटीजी अलाउंस नहीं दिया जाता है। तो temporary posting में आपको क्या दिया जाता है? ट्रेवलिंग अलाउंस दिया जाता है, ठीक है। क्या दिया जाता है? ट्रेवलिंग अलाउंस दिया जाता है temporary posting में, ठीक है। आगे है आपका कि जब आपका temporary posting होता है, ठीक है, तो उसमें जो आपको मिलता है, क्या मिलता है? ज्वाइनिंग टाइम, ठीक है, वो कितने दिनों का मिलता है, ठीक है। अगर आपका हेडक्वार्टर में ही, आपका हेडक्वार्टर अगर चेंज नहीं होता है तो आपको एक दिन दिया जाएगा, ठीक है। और अपने हेडक्वार्टर से अगर एक हज़ार किलोमीटर तक अगर ट्रांसफ़र होते हैं तो आपको दस दिन दिया जाएगा, और एक हज़ार से ऊपर और दो हज़ार किलोमीटर तक कितना दिया जाएगा? बारह दिन दिया जाएगा। अब मोर देन दो हज़ार किलोमीटर से पंद्रह दिन आपको दिया जाएगा, ठीक है। अगर दो हज़ार से ज़्यादा किलोमीटर अगर दूरी हो गया तो पंद्रह दिन मिलेगा, और दो हज़ार किलोमीटर तक बारह दिन, एक हज़ार किलोमीटर तक दस दिन, और अगर आपका रेसिडेंस चेंज नहीं हो रहा है तो आपको एक दिन का मिलेगा, ठीक है। आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, ठीक है। तो दोस्तों आज बस इतना ही। जय हिंद, जय भारत। फॉलो नहीं
तो दोस्तों, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं, सबसे पहले PKR Education को सब्सक्राइब करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, लाइक करें और बेल घंटी बजा दें ताकि इसी तरह के अच्छे अच्छे वीडियो तथा मज़ेदार वीडियोज़ के आपको नोटिफिकेशन मिलता रहे। धन्यवाद दोस्तों, हम आपसे विदा चाहते हैं।